दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। इसके साथ ही वीडियो के अंत में आपसे एक सवाल पूछा जाएगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, जिसमें से किसी एक को Bihari Media की ओर से एक लकी प्राइज जीतने का मौका मिलेगा। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, सीएम नीतीश ने उठाया बड़ा कदम, गुजरात से चौदह हजार रेमडेसिविर इंजेक्शन लाने का दिया आदेश। जी हां, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कोरोना से लड़ाई के बीच एक बड़ा कदम उठाया है। बिहार के मरीजों की जान बचाने के लिए सीएम नीतीश ने गुजरात से चौदह हजार रेमडेसिविर इंजेक्शन लाने का आदेश दिया है। रविवार को मुख्यमंत्री कार्यालय की ओर से ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी गई है कि बिहार में रेमडेसिविर इंजेक्शन की किल्लत को देखते हुए सीएम नीतीश ने निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री ने गुजरात के अहमदाबाद से स्पेशल प्लेन भेजकर चौदह हजार रेमडेसिविर इंजेक्शन लाने का आदेश दिया है। दूसरी तरफ कोरोना आपदा के बीच राहत भरी खबर, बिहार पहुंची 130 metric ton liquid oxygen gas. जी हां, बिहार को पिछले दो दिनों में 130 मीट्रिक टन लिक्विड ऑक्सीजन की आपूर्ति की गई है। केंद्र बिहार के लिए एक सौ चौरानवे मीट्रिक टन ऑक्सीजन की प्रतिदिन आपूर्ति करने का निर्णय लिया है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने शनिवार को बताया कि केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से बातचीत के बाद केंद्र ने राज्य को चार टैंकर भी देने का निर्णय लिया है ताकि ऑक्सीजन की आपूर्ति आसानी से की जा सके। राज्य में अभी दस टैंकर है जिनके माध्यम से ऑक्सीजन की आपूर्ति की जा रही है। स्वास्थ्य विभाग के आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि राज्य में दूसरे राज्यों से सड़क मार्ग से ही लिक्विड ऑक्सीजन की आपूर्ति की जा रही है। अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना वैक्सीनेशन के तीसरे चरण के लिए 18 वर्ष से ऊपर वालों का रजिस्ट्रेशन 28। जी हां, बिहार में 18 से 44 साल के लोगों को 1 मई से शुरू हो रहे कोरोना टीकाकरण अभियान को लेकर 28 अप्रैल से निबंधन की प्रक्रिया शुरू होगी। राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक मनोज कुमार ने ऑनलाइन प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी जानकारी दी है। उन्होंने साफ किया कि बिना पूर्व निबंधन के 18 से अधिक उम्र वाले कोरोना टीका नहीं ले सकेंगे। उन्होंने कहा कि 18 से 44 सालों के व्यक्तियों के बीच श्रेणी बनाई जा सकती है। राज्य सरकार इस पर विचार कर रही है। इसको लेकर उच्च स्तरीय बैठक में विचार किया जाएगा। केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद की अपील, मेदांता हॉस्पिटल को कोविड अस्पताल बनाया जाए। जी हां, केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने मेदांता ग्रुप के अध्यक्ष डॉक्टर नरेश नेत्राहान से व्यक्तिगत रूप से आग्रह किया है कि मेदांता ग्रुप द्वारा निर्मित पटना के कंकड़बाग स्थित मेदांता अस्पताल को अविलंब कोविड के इलाज के लिए डेडिकेटेड अस्पताल के रूप में शुरू किया जाए। कहा कि एक बड़ा अस्पताल बना है और कोरोना संक्रमित की बढ़ती हुई संख्या के आलोक में इसको तुरंत आरंभ किया जाए। डॉक्टर नेत्राहान ने आश्वस्त किया है कि इसे बहुत ही जल्द ही शुरू करवा दिया जाएगा।
कोरोना मरीजों की मदद के लिए आगे आया पटना का ये मंदिर, देगा मुफ्त ऑक्सीजन और इलाज।
जी हाँ।
पटना का महावीर मंदिर प्रबंधन कोविड मरीजों के इलाज के लिए आगे आया है। मंदिर ने मरीजों के इलाज सहित कई सुविधाओं की घोषणा की है। मंदिर न्यास द्वारा संचालित बेगूसराय स्थित महावीर अग्रसेन सेवा सदन को कोविड डेडिकेटेड अस्पताल के रूप में परिवर्तित करने का निर्णय लिया है। इसके लिए डॉक्टरों की तैनाती कर दी गई है। इसमें जल्द ही कोरोना मरीजों का इलाज शुरू हो जाएगा। दिनेश टिबरीवाल को इसका समन्वय बनाया गया है। जानकारी के अनुसार पहले इस अस्पताल को सामान्य रोगियों के लिए खोला जाना था, मगर इसे कोविड मरीजों के लिए शुरू करने का निर्णय लिया गया है। मंदिर के आचार्य ने बताया कि कोरोना के गंभीर मरीज को ऑक्सीजन निःशुल्क मुहैया कराई जाएगी। बड़ी खबर, मैट्रिक और इंटर के 30 लाख स्टूडेंट का डेटा अब ई ऑफिस से जुड़ेगा। जी हां, बिहार बोर्ड के मैट्रिक और इंटर के 30 लाख विद्यार्थियों का अब डेटा पूरी तरह से सुरक्षित रहेगा। बिहार बोर्ड द्वारा सभी विद्यार्थियों के डेटा को ई ऑफिस से जोड़ा जा रहा है। ई ऑफिस से जुड़ने के बाद विद्यार्थियों का सारा काम स्कूल से ही हो पाएगा। सभी स्कूल के विद्यार्थियों का डेटा सुरक्षित रहे, इसके लिए बोर्ड ई ऑफिस बनाया गया है। राजद के लिए बुरी खबर, लालू यादव की रिहाई पर फंसा पेच, कोरोना ने रोका रास्ता। जी हां, राजद नेताओं और पार्टी के कार्यकर्ताओं के लिए यह बुरी खबर है। दरअसल राजद सुप्रीमो लालू यादव की रिहाई पर फिलहाल ब्रेक लग सकता है। लालू यादव की रिहाई के लिए कोरोना संक्रमण विलेन बनकर सामने आया है। ऐसे में पार्टी से जुड़े लोगों को लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। कोरोना महामारी से देश भर में कोहराम मचा है। झारखंड में हालात अच्छी नहीं है। यहाँ भी कोरोना बेकाबू हो गया है। प्रतिदिन हजारों नए मामले सामने आ रहे हैं, जबकि दर्जनों लोगों की मौत कोविड की वजह से हो रही है। कोरोना वायरस के बढ़ते मामले को देखते हुए झारखंड स्टेट बार काउंसिल ने 25 अप्रैल तक न्यायिक कार्यों पर रोक लगा रखा है। झारखंड में हाईकोर्ट खुलने के बाद ही लालू यादव को जमानत मिल सकती है। बिहार में थम नहीं रहा है कोरोना का कहर, 24 घंटे में रिकॉर्ड बारह हजार सात सौ पंचानवे नए संक्रमित मिले। जी हाँ, बिहार में एक दिन में सर्वाधिक बारह हजार सात सौ पंचानवे नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। पिछले 24 घंटे में अंठानवे हजार सात सौ तिरसठ सैंपल की कोरोना जांच की गई। राज्य में कोरोना संक्रमण की दर बारह दशमलव पंचानवे फीसदी तक हो गई है। वहीं एक दिन पूर्व मिले बारह हजार तीन सौ उनसठ नए संक्रमित की तुलना में राज्य में 436 अधिक नए संक्रमित मिले हैं। इस प्रकार पिछले 24 घंटे में तीन दशमलव चालीस फीसदी की वृद्धि नए संक्रमित में हुई है। इसके अलावा आपको बता दें कि पटना में सर्वाधिक 1848 नए संक्रमित मरीज मिले हैं।
बड़ी खबर, पीएम केयर फंड से देश के सभी जिले में लगाए जाएंगे ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट, केंद्र सरकार ने किया बड़ा ऐलान। जी हां, देश भर में ऑक्सीजन की किल्लत के मामले सामने आने के बाद केंद्र सरकार अब हरकत में आ गई है। केंद्र सरकार ने पीएम केयर फंड से राज्य को विशेष मदद देने का फैसला किया है। इस फंड से प्रभावित राज्यों में प्रेशर स्विंग वाले पाँच सौ इक्यावन ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट की स्थापना की जाएगी, जिससे कोरोना मरीजों को ऑक्सीजन सप्लाई मिलने में आसानी हो सकेगी। इस फैसले का ऐलान करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि इन प्लांट्स को जल्द से जल्द शुरू कराया जाएगा। इन ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट से जिले के अस्पतालों में ऑक्सीजन की आबाद आपूर्ति सुनिश्चित की जा सकेगी। कोरोना संकट के बीच राहत की खबर, बिहार के 9 करोड़ लोगों को मई और जून माह में मिलेगा मुफ्त में राशन। जी हां, कोविड की दूसरी लहर को देखते हुए प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत बिहार के 9 करोड़ लोगों को केंद्र से अगले दो माह तक मुफ्त में राशन मिलेगा। प्रति व्यक्ति राशन 5 किलोग्राम राशन दिया जाएगा। इसमें 2 किलोग्राम गेहूं और 3 किलोग्राम चावल दिया जाना है। सबसे अहम बात यह है कि इस योजना के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून के तहत प्रति माह दिए जाने वाले राशन के अतिरिक्त होगा। बड़ी खबर, मनमानी पैसे नहीं मांग सकेंगे पटना के एम्बुलेंस चालक, सरकारी दर पर ही मिलेगी अब मरीजों को सेवा। जी हां, आए दिन एम्बुलेंस वालों द्वारा कोरोना संक्रमित को अस्पताल पहुंचाने या अन्यत्र ले जाने के क्रम में मनमानी रकम मांगे जाने की शिकायत मिल रही है। इस मामले को जिला प्रशासन ने गंभीरता से लिया है और एम्बुलेंस के लिए सरकारी दर निर्धारित की जा रही है। इस दर के निर्धारण के बाद एम्बुलेंस चालक उससे अधिक राशि किसी से नहीं ले सकते हैं और इसके बाद भी वे अधिक राशि लेते हैं तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। कोरोना संक्रमण के बीच बिहार में डॉक्टर नर्सों की बम्पर बहाली, संविदा के आधार पर इतने महीने के लिए मिलेगी नौकरी। जी हाँ, बिहार के सभी 534 प्रखंडों में एक एक डॉक्टर की बहाली की जाएगी। डॉक्टर की बहाली तीन महीने के लिए संविदा के आधार पर होगी। रविवार को स्वास्थ्य विभाग के विशेष सचिव सह राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक मनोज कुमार ने मीडिया को ये जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि डॉक्टर की बहाली को लेकर सोमवार को विज्ञापन जारी किया जाएगा। डॉक्टर की बहाली वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर की जाएगी। ये बहाली कोरोना काल को ध्यान में रखकर किए जाने का निर्णय लिया गया है। कोरोना काल के बढ़ने पर बहाली के निर्धारित समय को भी बढ़ाया जाएगा। इसके साथ ही मनोज कुमार ने बताया कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत भी आठ सौ पैंसठ नर्सों की बहाली की प्रक्रिया जारी है, जिसे जल्द ही पूरा किया जाएगा।
बिहार के पंचायतों में जल्द ही काम करने लगेंगे ऑटोमेटिक मौसम केंद्र, किसानों को मिलेगी सटीक जानकारी। जी हाँ, राज्य में मौसम की स्थिति पर निरंतर नजर रखने और इससे प्राप्त जानकारी का फायदा किसानों को मुहैया कराने के लिए ऑटोमेटिक मौसम केंद्र की स्थापना की जा रही है।
कारी।
इसके तहत अब सभी आठ हजार तीन सौ छियासठ पंचायत ऑटोमेटिक मौसम केंद्र को स्थापित करने की प्रक्रिया तेजी से शुरू की गई है। आने वाले छह महीनों में राज्य के सभी पंचायतों में ऐसे केंद्रों को स्थापित करने का काम पूरा कर लिया जाएगा। योजना एवं विकास विभाग के स्तर से इसकी समुचित मॉनिटरिंग की जा रही है। इसके लिए केंद्र सरकार पहले ही चौदह करोड़ जारी कर चुका है, जबकि राज्य सरकार ने भी एक सौ चौवालीस करोड़ जारी कर दिया है। चालू वित्तीय वर्ष में इस योजना को पूरा कर लेना है।
है।
आपको बता दें कि राज्य के सभी पंचायतों में मौसम केंद्रों की स्थापना होने से राज्य के सभी हिस्से के मौसम के बारे में सटीक जानकारी मिल सकी। पर बिहार लौटे निबंधित प्रवासियों के मोबाइल पर सरकार भेजेगी रोजगार के मैसेज। कोरोना के दूसरे लहर ने देश के कई राज्यों में अपने पांव पसार लिए हैं। दूसरे राज्यों में दो पैसे कमाने के लिए गए बिहार के श्रमिक अब फिर दोबारा अपने घर वापस लौटने लगे हैं। सूबे के मुखिया नीतीश कुमार ने भी उनसे अपील की है कि जिन्हें वापस आना है वो जल्द वापस आ जाए। महाराष्ट्र, दिल्ली व अन्य राज्यों में कोरोना के बढ़ते प्रकोप के कारण जो श्रमिक बिहार वापस लौट रहे हैं, राज्य सरकार उनके लिए अब रोजगार का उपाय भी कर रही है। श्रम संसाधन विभाग ने कोविड पोर्टल पर प्रवासियों का रजिस्ट्रेशन शुरू कर दिया है। बिहार में प्रवासियों को रोजगार मुहैया हो, इसके लिए श्रम संसाधन विभाग की योजनाओं के साथ ही अन्य विभाग में उपलब्ध रोजगार के अवसर की जानकारी सभी निबंधित श्रमिकों को अब उनके मोबाइल पर मैसेज के जरिए भेजा जाएगा। में कोरोना कहर के बीच चमकी की एंट्री, मुजफ्फरपुर में चमकी बुखार से एक बच्चे की मौत। जी हां, बिहार में कोरोना का प्रकोप लगातार जारी है। कोरोना के साथ साथ चमकी बुखार के भी सामने आने लगे हैं। मुजफ्फरपुर में पांच बच्चों में चमकी बुखार की पुष्टि की गई है। चमकी में से एक बच्चे की मौत की भी सामने आ रही है। इन बच्चों को पीकू वार्ड में इलाज के लिए भर्ती कराए जाने के बाद मामला सामने आया है। बिहार में कोविड के साथ साथ चमकी बुखार के मामले भी सामने आने लगे हैं। मुजफ्फरपुर में बच्चे चमकी बुखार की चपेट में आ रहे हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भारत का सर्वोच्च सम्मान कौन सा है। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।